Hello student, I am Doctor B N Mishra and you are you are with the Krishna Technical Pathshala. And हम लोग बहुत दिनों से इस कृष्णा टेक्निकल पाठशाला पे आप लोग जुड़े हुए हैं और आप ये जान रहे हैं कि हम लोग एक जे ई एन और ए ई एन के एग्ज़ाम के ऊपर प्रिपरेशन करा रहे हैं। जो भी छात्र इससे जुड़े हुए हैं वो पहले से जान रहे हैं कि हम लोगों ने इस पे प्रेशर और लाइट के ऊपर जितना भी हमारे थ्योरी है उसको मैंने परफॉर्म कर दिया है, उसको मैंने बता दिया है। और इसके साथ ही साथ जो हमारे ग्रेविटेशन के ऊपर भी हम लोगों ने थ्योरी को बता दिया है। अब इस, इस लेक्चर में हम लोग कुछ क्वेश्चंस जो जे ई ए में पूछे जाते हैं उसके ऊपर हम लोग अभ्यास करेंगे और देखेंगे कि क्वेश्चन किस तरह से लाइट के पोर्शन से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन इसमें पूछे गए हैं। वैसे ग्रेविटेशन के ऊपर भी क्वेश्चन है, प्रेशर के ऊपर भी क्वेश्चन है, लेकिन जितना क्वेश्चन हमारा लाइट के ऊपर है उतना क्वेश्चन किसी भी चैप्टर से नहीं है। हमारा सारा फोकसिंग लाइट के ऊपर हमारा होगा, प्रकाश के ऊपर हम लोगों को जितने क्वेश्चंस हुए हैं अब तक पूछे गए हैं उन क्वेश्चन को हम लोग इस लेक्चर में पढ़ने की कोशिश करेंगे, एक्सप्लेन करने की कोशिश करेंगे। इसके पहले हम लोग जो एक चैप्टर, छोटा सा चैप्टर है, dispersion of light. Dispersion of light, as we know that the dispersion of light is a phenomena by which it is, it is split up into its constituent, constituents colour. जो हमारे प्रकाश एक सात रंगों से बने हुए हैं और ये सात रंग जब प्रिज्म से होकर पास होते हैं तो ये अपने सातों अवयवों में टूट जाते हैं और इसको हम लोग डिस्पर्सन ऑफ लाइट के नाम से जानते हैं। जैसा हम लोग यहाँ पे पिक्चर लिए हुए हैं, इस पिक्चर में आपको ये क्लियर दिखाई दे रहा है कि हमारा जो भी तरंगे आ रही है, विबगायर के वायलेट है, ब्लू है, इंडिगो है और ग्रीन है, येलो है और ऑरेंज है और रेड है। विबगायर, विबगायर, V, V I B G Y O R, ये हमारा पैटर्न होता है जिसको हम लोग पहले से जानते हैं कि विबगायर का मतलब हो गया V for violet, I for indigo, B for blue, G for green, Y for yellow, O for orange and R for red. इसी हमारे अवयव जो हमारे इतने सात रंगों से वाइट लाइट बने हुए हैं, सर्वप्रथम इसे न्यूटन ने दिखलाया था इस एक्सपेरिमेंट को करके, और इस एक्सपेरिमेंट के आधार पर हम लोग जो अपने अवयवों में टूट जाता है जो सेवन कलर है, उस कलर को हम लोग यहाँ पे क्लियरली देख रहे हैं।
क्लियरली देख रहे हैं और ये भी देख रहे हैं कि सारे वेव के रूप में हैं। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि प्रकाश एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है। इलेक्ट्रिक वेक्टर हमारा एक्स एक्सिस पर चलता है और मैग्नेटिक वेक्टर हमारे वाई एक्सिस पर चलते हैं और इसका जो इमिशन होता है वो जेड एक्सिस की ओर होते हैं। इस तरह से हम लोगों को एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है। What is light? Light is a electromagnetic wave. तो ये वेव के रूप में चलते हैं और इन सब की फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ अलग-अलग होती है। इसी फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ के पैटर्न को हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं। यहाँ जो दूसरा हमने पिक्चर को लिया है, इस पिक्चर में आप थोड़ा सा चेंजिंग पाएंगे। इस पिक्चर को अगर हम लोग देखते हैं तो ये जो हमारा पिक्चर है, यहाँ पे हम लोग वेवलेंथ और फ्रीक्वेंसी के बीच का जो डाटा है हम लोग लिए हुए हैं। वेवलेंथ और फ्रीक्वेंसी के बीच में जो हम लोगों का है, जैसा हम लोग देख रहे हैं कि रेड कलर का जो डिवाइएशन होता है वो सबसे कम होता है और ब्लू कलर का मैक्सिमम डिवाइएशन होता है। यहाँ पे हम लोगों ने इस पिक्चर को देखा है कि maximum deviation blue colour, violet जो है, वायलेट का हम लोगों को मैक्सिमम डिवाइएशन हो रहे हैं और लीस्ट डिवाइएशन हमारा रेड का हो रहा है। ये जो हमारे अपने पथ से मुड़ जाते हैं इसको हम लोग डिवाइएशन कहते हैं। तो लीस्ट डिवाइएशन सबसे कम होता है रेड का, इसलिए रेड वाला पैटर्न हम लोगों को ऊपर में आता है और वायलेट वाला जो पैटर्न है ये मैक्सिमम है, इसलिए ये नीचे की ओर आता है। यहाँ पे हम लोगों को यहाँ ग्रीन, यहाँ पे ब्लू और हम लोगों का जो डाटा है ऐसा, इसलिए यहाँ पे चेंजिंग हम लोगों को आ जाती है यहाँ पे कि ब्लू, वायलेट और ब्लू के बीच में जो इंडिगो हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं, अगर इसको हम लोग फ्रीक्वेंसी के पैटर्न पर देखते हैं तो ये चेंज पाते हैं हम लोग। अगर इस चेंजिंग को अगर हम लोग यहाँ पे नहीं देखेंगे तो हमारा ये वाला पैटर्न से थोड़ा सा डिफर होता है। ऐसा इसलिए होता है कि चूँकि कलर जो हमारा इंडिगो है वो यहाँ पे इंडिगो नहीं होकर के वो साई सियान टाइप का, सियान रंग इसको हम लोग हिंदी में कहते हैं और इंग्लिश में हमको साइयन के रूप में जानते हैं। इसकी फ्रीक्वेंसी के पैटर्न को अगर देखेंगे तो ये फ्रीक्वेंसी का पैटर्न हमको मैचिंग कलर के मिलेगा और यहाँ पे अगर इस पैटर्न पे देखते हैं तो ये पैटर्न हम लोगों को मैच नहीं करता है, इसलिए इस डाटा को नहीं लेकर हमने आपको यहाँ पे ये डाटा को दिखाया है कि फ्रीक्वेंसी का जो पैटर्न है, जैसे टेरा हर्ट्ज, टेरा हर्ट्ज हमारा रेड का फ्रीक्वेंसी हमारा छः सौ, चार सौ तीस से चार सौ अस्सी, four hundred thirty two, फोर हंड्रेड एट्टी टेराहर्ट्ज है फ्रीक्वेंसी। एंड फिर लगले तुरंत हम लोगों को आ जाता है 480 से 510 टेराहर्ट्ज, फिर 510 से 540 टी एच जेड टेराहर्ट्ज, फिर 540 से 580 टेराहर्ट्ज, 580 से 610 टेराहर्ट्ज, 610 से 670 terahertz and 670 to 750 terahertz की ये फ्रीक्वेंसी का पैटर्न जो है वो हमको सियान कलर से मैच करता है। अगर हम लोग इसको इस कलर में देखेंगे तो ये मैचिंग नहीं होती है, इसलिए इस डाटा को हम लोगों ने यहाँ पर रखा है। और जो वेवलेंथ का जो पैटर्न है, वेवलेंथ के पैटर्न को देखिए कि जिसकी फ्रीक्वेंसी हमारी ये टेराहर्ट्ज के बीच में है, इसका नैनोमीटर में हमारा नैनोमीटर में हम लोगों ने इसकी फ्रीक्वेंसी को लिया है, रे सॉरी वेवलेंथ को लिया है 700 to 635 nanometre, 635 to 590 nanometre and 590 to 560 nanometre, 560 to 520 nanometre, 520 to 490 nanometre, 490 to 450 nanometre and 450 to 400 nanometre. ये हम लोगों को फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ का जो भी हमारा डाटा है वो मैच करता है इसके साथ, इसलिए हमने यहाँ पे आपको ये डाटा दिया है जो इससे टैली आपको नहीं कर रहा है। इसका रीज़न ये है कि इसका अगर हम लोग फ्रीक्वेंसी के वेवलेंथ को देखेंगे इंडिगो वाले को, तो ये फ्रीक्वेंसी हम लोगों को या वेवलेंथ के में हम लोगों का डाटा जो है वो मैच नहीं करते हैं। इसलिए हम लोगों ने यहाँ पे आप याद करने के लिए इसको विबगायर को ही रखें, क्योंकि इसी तरह के पैटर्न हो गए, क्योंकि न्यूटन महोदय ने शुरू शुरू में ये देखा और उन्होंने ऐसा पाया होगा कि इंडिगो हमारा वायलेट और ब्लू के बीच में इंडिगो का हम लोगों का पैटर्न आता है। ये हम लोगों को डिस्पर्सन ऑफ लाइट के दो, दो, हम लोगों को ये पैटर्न हम लोगों ने एक्सप्लेन कर दिया है। और what is dispersion of light, हम लोगों को when, when the light, white light passes through a prism, then it, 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 uh, split up into its constituents colors, and this phenomena is known as dispersion of light. Now we are going to write you, mm, so kindly you write this. <coughs> Dispersion of, sorry, dispersion of light. When, when white light, white light travels, travels by a prism, then it, it splits up, splits up into, into seven, seven colors. This phenomena, this phenomena <clears throat> is known as dispersion of known as known as dispersion of light. And this is the last lecture about on the light. Now we are going to discussing about some questions based on the previous lecture. हम लोगों ने जितने भी थ्योरी को अभी तक किया है, अब तक किया है, उस पे जो हमारा क्वेश्चन हमारे पूछे जाते हैं कंपटीशन में, उस कंपटीशन के क्वेश्चन को हम लोग कर रहे हैं यहाँ पे, और हम लोग देख रहे हैं कि ये कैसे हम लोगों का ये क्वेश्चन है। जैसे प्रैक्टिस क्वेश्चन में सबसे पहले हम लोगों का जो क्वेश्चन आता है वे क्वेश्चन है mirage. Mirage is a phenomena. जैसा हम लोग जानते हैं कि what is Miraj, जैसा हम लोग ये जानते हैं कि रेगिस्तान में जो चलने वाले यात्री या पशु हैं, रेगिस्तान में उनको जलाशय का भ्रम हो जाता है कि कहीं पे नियर में अब हम लोगों को वाटर है, और वो वाटर जैसे जैसे वो दूर जाते हैं वे उनको वो वाटर और दूर चला हटता चला चल जाता है, जिसके कारण वो इस भ्रम में और, और पानी कहीं मिलता नहीं है डेजर्ट एरिया में। तो डेजर्ट एरिया में ये, ये हम लोगों को मिराज देखने को मिलते हैं, और इसके कारण ये हम लोगों को वो कहीं वाटर नहीं रहता है और उस जो या तो एनिमल्स हैं या फिर ह्यूमन बीइंग्स है, वो उनकी मृत्यु हो जाती है। इसे हम लोग मिराज के नाम से जानते हैं। तो this is due to the total internal reflection of light. हम लोग ये ऐसा जानते हैं कि जो भी हम लोगों का एक जो टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन, हम लोग जो रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट में हम लोगों ने देखा था कि वो हम लोगों की एक घटनाएँ थी कि जैसे ही डेंसर मीडियम से हम लोगों ने इसको एक्सप्लेन किया था, हम लोगों ने थ्योरी वाले लेक्चर में कि जो डेंसर मीडियम से, यहाँ पे हम लोग फिर से इसको देख लेते हैं, रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट के बारे में हम लोग पढ़ चुके हैं, रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट के बारे में भी पढ़ चुके हैं और डिफ्रेक्शन ऑफ लाइट के बारे में भी हम लोग पढ़ पढ़ जानते हैं कि what is the diffraction of light. Diffraction और इंटरफेरेंस जो हम लोगों का होता है वो वेव थ्योरी को बताता है, एक्सप्लेन करता है कि डिफ्रेक्शन हमारे वेव थ्योरी पर है। लेकिन जो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट है, एक प्रकाश की जो घटना घटती है फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, जो पार्टिकल नेचर को एक्सप्लेन करता है, जो अल्बर्ट आइंस्टीन ने इसको एक्सप्लेन किया है फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट। और डिफ्रेक्शन ऑफ लाइट जो होते हैं वो डिफ्रेक्शन ऑफ लाइट हम लोगों को बताते हैं कि ये फिनोमेना हम लोगों को बे लाइट जो है वो वेव के रूप में चलती है। हम लोग इसके बारे में जानते हैं, इस पर हम लोग ज़्यादा डिस्कशन नहीं करेंगे। हम लोग यहाँ पे एक्सप्लेन कर रहे हैं कि मिराज जो होते हैं वो टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के कारण, रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट के कारण होते हैं। इसको हम लोग यहाँ पर एक्सप्लेन कर रहे हैं। जो हमारे बच, जो, जो स्टूडेंट्स हमारे थ्योरी वाले लेक्चर को नहीं देखे होंगे उसको यहाँ पे हम लोग देख लेंगे कि रिफ्लेक्शन में क्या होता है। हम लोगों को रिफ्लेक्शन की एक छोटी सी हम लोगों को जो घटना आती है वो यहाँ पे ये आती है कि जैसे ही हमारा ये जो हम लोगों को डेंसर मीडियम से, मीडियम क्या होना चाहिए टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के लिए हमारे मीडियम को डेंसर मीडियम से रेयरर मीडियम की ओर प्रकाश को ट्रेवलिंग करनी चाहिए। तो चूँकि पृथ्वी के सतह पर हमारा जो है, पृथ्वी के जो सतह है वो गर्मी के दिनों में डेजर्ट एरिया में गर्म हो जाती है और हवा जब गर्म हो जाती है तो थोड़ी रेयरर मीडियम का काम करता है और ऊपर में जो हवा रहती है वायुमंडल की वो हम लोगों का डेंसर मीडियम का काम करता है। और सूरज से जो किरणें आती है, जो भी सूरज से किरणें आती है वो डेंसर मीडियम से रेयरर मीडियम की ओर आती है और डेंसर मीडियम से रेयरर मीडियम की ओर आने के कारण इसमें टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन की घटना वहाँ पे हो जाती है। और हम लोग ये जानते हैं कि जैसे ही ग्लास से जो हम लोगों को angle of incident theta C से अगर जो हम लोगों को ये हम लोग पढ़े हुए हैं कि जो थीटा सी जो हम लोगों को आती है, ये इसको हम लोगों ने क्रिटिकल एंगल जो थीटा सी हम लोगों ने डिफाइन किया है कि थीटा सी से ज़्यादा पर अगर इंसिडेंट एंगल हो जाते हैं तो इसी में, इसी में ये हम लोगों को रिफ्लेक्ट हो जाता है और इस घटना को हम लोग टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के नाम से जानते हैं। और इसी घटना के कारण हम लोगों का, ए, मिराज की घटना होती है, क्योंकि यहाँ पे जो भी वायुमंडल में जो सूरज से किरणें आ रही है, ये सन है आपका ए, और सपोज़ कीजिए कि यहाँ पे आपको कोई भी, यहाँ आप लोगों को ये डेंसर मीडियम हो गए, यहाँ पे डेंसर मीडियम का काम करेगा ये। यहाँ पे हम लोगों की जो भी रहेगी, जो अर्थ के सतह के नज़दीक रहेगी ये वायु, ये, ये हम लोगों को ये डेंसर मीडियम हो गया और रेयरर मीडियम हो गए, और इसके कारण जो हम लोगों को धीरे-धीरे कोई भी ये रेज जो आती है वो दूर हटती जाती है और एक ऐसी स्थिति आती है कि किसी भी जो वृक्ष है या किसी का वो उल्टा फिगर नज़र आ जाता है, और इसी को हम लोग मिराज के नाम से जानते हैं। तो इस घटना के कारण हम लोगों को ये टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के कारण हम लोगों को ये घटना होती है, इसलिए इसको हम लोग यहाँ पे लगा देते हैं कि मिराज की घटना जो होती है वो टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के कारण होती है। ठीक है, अब इसके बाद जो दूसरा क्वेश्चन हम लोगों को है वो क्वेश्चन नंबर टू की ओर हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर टू में हम लोग ये देख रहे हैं कि ब्लैक बोर्ड, ब्लैक बोर्ड जो है वो ब्लैक क्यों नज़र आता है, ब्लैक बोर्ड हम लोगों को ब्लैक क्यों नज़र आता है। तो इसके कारण हम लोगों ने देखा है कि प्रकाश की तीन घटनाएँ होती है। प्रकाश हम लोगों को तीन फिनोमेना में है। पहला हम लोगों को रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट का यूज़ हम लोग इसका करते हैं, रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट को। और दूसरी घटनाएँ होती है वो ट्रांसमिशन होती है। ट्रांसमिशन का मतलब ट्रांसमिशन उस, उस घटना को हम लोग ट्रांसमिशन करते हैं कि जब प्रकाश की किरणें किसी मीडियम से पास होती है itself allow to pass it from it, then this phenomena is known as transmission of light. As a glass, हम लोगों ने ग्लास प्लेट को देखा है। तो दूसरी घटना जो हम लोगों को होती है, पहला में हम लोगों को होता है reflection of light. First image जो हम लोगों को होती है वो प्रॉपर्टीज जो होती है लाइट में, reflection of light, reflection of light जो घटना होती है ये होती है, या फिर रिफ्लेक्शन होता है, रिफ्लेक्शन डिफ्रेक्शन ऑफ लाइट ये हम लोग पढ़ चुके हैं थ्योरी में, आप जाइएगा देखिएगा कृष्णा टेक्निकल पाठशाला के थ्योरी में तो आपको ये सारी बातें मिल जाएंगी कि रिफ्लेक्शन कैसे होते हैं, रिफ्लेक्शन का कैसे हम लोग मिरर के ऊपर देखते हैं, प्रभाव रिफ्लेक्शन क्या है। और दूसरी जो घटनाएं होती है वो होती है हम लोगों को ट्रांसमिशन। ट्रांसमिशन जो होती है वो ट्रांसमिशन जैसे हम लोगों ने देखा है कि ग्लास स्लैब से, ग्लास स्लैब से प्रकाश पास कर जाती है और ग्लास स्लैब, स्लैब से जो प्रकाश और जो टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होता है ग्लास स्लैब में, ग्लास के बारे में हम लोगों के बारे में देखे हैं कि टोटल ट्रांसमिशन, इसको हम लोग ट्रांसमिशन ऑफ लाइट कहते हैं। इसी घटना को यूज़ हम लोग करते हैं जो ऑप्टिकल फाइबर में लेटेस्ट टेक्नोलॉजी जो है टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन को हम लोग ट्रांसमिशन ऑफ लाइट के द्वारा होता है। और तीसरी जो घटनाएं होती है वो हम लोगों को होती है absorption of light. Absorption, absorption सारे ब्लैक बॉडी जो होते हैं, ब्लैक बॉडी टोटल, टोटली प्रकाश के जितने भी रंग हैं सात रंग से बने हुए हैं, जैसा हम लोगों ने डिस्पर्सन में देखा है अभी अभी इसी लेक्चर में कि सात कलर के बने होते हैं, लेकिन जो ब्लैक बॉडी होता है जो वो पूरे के पूरे वेव को एब्जॉर्ब कर लेता है। इसलिए हम लोगों को, अ, ये ब्लैक बोर्ड जो है वो एब्जॉर्प्शन ऑफ ब्लैक कलर, ये एब्जॉर्प्शन ऑफ लाइट, इसका जो सही आंसर होगा वो होगा हम लोगों को एब्जॉर्प्शन ऑफ लाइट होगा। और एक और होती है वो तीसरा होता है, चौथा होता है scattering of light, scattering, scattering of, scattering of light. तो स्कैटरिंग का जो मीनिंग होती है, स्कैटर्ड हो जाते हैं हम लोग, अल्फा पार्टिकल का स्कैटरिंग हम लोग पढ़े हुए होंगे या पढ़े होंगे, तो स्कैटरिंग ऑफ लाइट होती है। मेनली हम लोगों को ये तीन फिनोमेनाएँ हैं, फिनोमेना है, और इस तीन फिनोमेना के ऊपर ही हम लोगों को ध्यान कंसंट्रेट करना है और इसी के बारे में हम लोगों को जानना है स्कैटरिंग ऑफ लाइट। तो यहाँ पर का जो आंसर होगा कि black board seems black because it absorbs the whole colour. जितने भी हमारे जो सातों कलर है, जो, अ, वायलेट है, इंडिगो है, अ, ब्लू है, अ, येलो है, ऑरेंज है और रेड है, वो जो हमारे जितने भी कलर है उस सबको एब्जॉर्ब कर लेता है, इसलिए ब्लैक बोर्ड हम लोगों को काला नज़र आता है। इसके बाद ही हम लोगों को आते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पर हम लोग आते हैं कि क्वेश्चन नंबर थ्री क्या कहता है, which one of the following phenomena shows particle nature of light. ये हम लोगों ने वहाँ पे अभी अभी हम लोगों ने डिस्कस किया वहाँ पे कि इसके पहले वाले क्वेश्चन में कि हम लोगों को जो फिनोमेना होती है वो डिफ्रेक्शन और इंटरफेरेंस जो पैटर्न है, जो हम लोग प्रकाश की घटनाएं होती है, डिफ्रेक्शन और, और इंटरफेरेंस पैटर्न जो पाते हैं वो हम लोगों को वेव नेचर को एक्सप्लेन करता है। लेकिन जो पार्टिकल नेचर को करता है वो हम लोगों को फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट है। और ये फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के द्वारा ही हम लोगों को ये साबित हुआ कि जो पार्टिकल्स के रूप में हमारे प्रकाश चलते हैं। तो ये हम लोगों को फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में थोड़ा सा यहाँ पे आपको मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ कि कोई भी मेटल का प्लेट है, कोई भी मेटल प्लेट पे हम लोग यहाँ पे ले लेते हैं मेटल प्लेट, मेटल प्लेट, इसको हम लोग डिटेल्स कहीं पे देखेंगे। मेटल प्लेट पे अगर हम लोग यहाँ पे लाइट गिरती है, लाइट प्रकाश की किरण, तो then the emission of electrons, electrons, electrons का इमिशन होता है and this phenomena is known as the, uh, photo electric effect. Photo means light and electric means current. प्रकाश के द्वारा जो करंट पैदा होता है उस घटना को हम लोग कहते हैं photo electric effect. It is very simple, simple manner, uh, में हम लोग यहाँ पे देखते हैं कि प्रकाश मेटल के प्लेट से टकरा रहा है और वहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स का इमिशन हो रहा है। तो इसलिए ये पार्टिकल्स के कारण ही संभव है, क्योंकि मोमेंटम तब तक नहीं होगा जब तक कि वो पार्टिकल्स नहीं होंगे। पार्टिकल्स के लिए मोमेंटम होने चाहिए और मोमेंटम, मोमेंटम जो होते हैं उसको फिजिक्स में हम लोग कहते हैं मास इनटू वेलोसिटी। यहाँ पे हम लोगों को मास मस्ट होनी चाहिए। और वेव में क्या होता है, वेव में वेलोसिटी होती है लेकिन मास नहीं होती है। इसलिए हम लोगों को फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट की घटनाएँ जो होगी, जो साबित करेगा कि हम लोगों को ये पार्टिकल्स नेचर है, लाइट जो है वो पार्टिकल के हैं, ये हम लोगों को फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट से ही पता चलता है। ये हम लोगों को यहाँ पे हमने आपको एक्सप्लेन कर दिया photo electric, electric effect. Very very simple, very simple manner photo electric effect. अब हम लोग क्वेश्चन के लिए आगे बढ़ते हैं। इसमें देखते हैं कि इसका चौथा क्वेश्चन हमारे पास क्या है, जो भी आपके वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है आपको। Communication, optical fibre mainly used in communication is based on. अभी अभी हम लोगों ने ये देखा है कि ऑप्टिकल फाइबर जो जिस थ्योरी पे काम करता है उस थ्योरी को हम लोग कहते हैं, अ, total internal reflection. Total रि-, total internal reflection के द्वारा ही ये हम लोगों को ऑप्टिकल फाइबर काम करता है। इसलिए यहाँ पे हम लोगों को यहाँ ऑप्टिकल फाइबर में जो ट्यूब लगे हुए रहते हैं, इस तरह से एक आपके पास में ग्लास का ट्यूब रहता है पतला सा, और इसमें जो भी हम लोगों को ये ग्लास ट्यूब है, glass, glass tube, glass tube, ग्लास ट्यूब, तो ये टोटल जो भी लाइट यहाँ से गिरती है वो इस प्रकार से इस पे फॉल करती है कि जो इसका क्रिटिकल एंगल थीटा सी जो हम लोगों को है, थीटा सी से ज़्यादा एंगल हो, ग्रेटर इंसिडेंट रेज आई जो है, angle of I is greater than the theta C, theta C से एक ग्रेटर एंगल, सपोज कीजिए this is your theta C, तो इस थीटा सी से बड़े एंगल पे होती है। नतीजा क्या होता है, सब के सब ये टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होते हैं लाइट के, और यहाँ से हम लोगों को बीम यहाँ से बाहर निकल जाते हैं। तो ये बेस्ट हमारा होता है टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के आधार पे, और इसके आधार पे ही हम लोगों को ऑप्टिकल फाइबर वर्क करते हैं। इसका हमारा आंसर होगा सी वाला। अब इसके आगे हम लोग आगे बढ़ते हैं, तो ये हम लोगों को जो फिफ्थ क्वेश्चन है, वो फिफ्थ क्वेश्चन में हम लोगों को कहता है when the light is passed through prism the colour which deviates least. हम लोगों ने देखा है कि रेड, रेड का पैटर्न सबसे ऊपर था, इसलिए रेड जो है मिनिमम डिवाइएशन हम लोगों का रेड होता है, इसलिए ये वाला आंसर हम लोगों को सही होगा, हम लोगों को रेड। इस तरह से अभी हम लोगों ने ब्लू और वायलेट का जो भी पैटर्न हम लोगों ने देखा, वो देखे थे हम लोग कि रेड वाला सबसे ऊपर होता है, माने उसका डिवाइएशन सबसे कम होता है, लीस्ट होता है, और सबसे ज़्यादा हमारा वायलेट का होता है, इसलिए हम लोगों को लीस्ट यहाँ पे आया है। अगर ये हम लोगों को when the light is passed through a prism the colour which deviates least, least word explain करता है कि जो सबसे कम जिसका डिवाइएशन हो, तो इसका आंसर हमारा रेड होगा। अब now we are going to discussing above again going to the another question, the focal length. This is the answer, this is the question. Uh, six, question number 6 is the focal length of convex lens is. <coughs> अब in this question we are looking that what is the focal length. Convex lens के में फोकल लेंथ पर क्या प्रभाव पड़ता है, तो same for all the colours. ये जो फोकल लेंथ होते हैं कन्वेक्स लेंस में, जैसा हम लोगों ने देखा था कन्वेक्स लेंस के फोकल लेंथ का बारे में, हम लोग देखे थे कि जो ये कन्वेक्स लेंस है, कन्वेक्स लेंस के हम लोगों के दो फोकल लेंथ होते हैं, एक इस साइड में होता है, एक उस साइड में होता है। तो फोकल लेंथ पर ये हम लोगों को ये, ये इसके बीच की जो दूरी होती है इसको हम लोग स्मॉल एफ कहते हैं, और ये हमारा सी है, ये है।
तो इस तरह से फोकल लेंथ पर क्या प्रभाव पड़ता है डिफरेंट कलर का एक क्वेश्चन आपको बता रहा है कन्वेक्स लेंस के केस में, कन्वेक्स लेंस के केस में फोकल लेंथ पर क्या प्रभाव पड़ता है। तो the same for all the colours, shorter for blue light than for red, shorter for red light than for blue, maximum for the yellow light. ये हम लोगों को क्वेश्चन नंबर सिक्स है और इस क्वेश्चन के, ए, सिक्स का आपका जो आंसर है वो shorter, shorter for blue light than for red, ये shorter for blue light than question number हम लोगों का बी जो है वो आपका सही होगा। इसके फोकल लेंथ जो होंगे वो चेंज होंगे। फोकल लेंथ क्या हो जाएँगे, रेड के लिए हम लोगों को इस, इसके फोकल लेंथ में वेरिएशन होगा, ब्लू के लिए डिफरेंट हो जाएँगे और रेड के लिए हम लोगों को डिफरेंट हो जाएँगे। तो ये फोकल लेंथ में वेरिएशन है, इसलिए shorter for blue light than for red. तो ये हम लोगों का आंसर होगा। तीसरा आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर सेवन में। तो क्वेश्चन नंबर सेवन में क्या है हम लोगों को आता है, ये perfect black body has the unique characteristic feature as a good absorber only and a good radiator only, a good absorber and good radiator, good absorber and good radiator ये हम लोगों को है। इसमें हम लोगों को, हम्म, ये जो थर्ड वाला है ये क्वेश्चन हम लोगों को सी वाला आंसर इसका सही है, क्योंकि गुड एब्जॉर्बर भी है और रेडिएटर भी है। ये रेडिएटर रेडिएट्स करने का भी काम करता है, इसलिए हम लोगों को ब्लैक बॉडी के केस में हम लोगों को ये आंसर जो होगा वो good absorber and good radiator वाले सही होंगे। और हमारा प्रेशर के बाद now the eight question is how is the pressure cooker work. हाँ, as we have already told you that we have performed the all the theoretical portion of the pressure. Pressure के ऊपर जितना भी काम था वो हम लोगों ने थ्योरी में कर चुका है, मैं हम लोग कर चुके हैं। और ये प्रेशर कुकर जो वर्क करता है, प्रेशर कुकर में जैसे ही स्टीम जाता है वो बंद रहता है और स्टीम के कारण उसका प्रेशर जो है वो बढ़ जाता है। तो प्रेशर बढ़ने के कारण उसके बॉइलिंग पॉइंट भी बढ़ जाते हैं और बॉइलिंग पॉइंट बढ़ने के कारण उसका ज़्यादा वो हीट एब्जॉर्ब होता है, हीट ज़्यादा वहाँ पे रहता है और इसके कारण हम लोगों को जल्दी वहाँ पे खाना हम लोगों को जल्दी बनता है। तो यहाँ पे क्या ले-, यहाँ हम लोगों को सही आंसर होगा heat can not escape from the cooker, ये आंसर हम लोगों को सही नहीं होगा। दूसरा में low pressure inside the cooker raises the boiling point of water, तो लो प्रेशर तो रहता ही नहीं है प्रेशर में। सबसे पहले यहीं पे एक क्वेश्चन हमारा ये, ये आंसर हमारा कट हो जा रहा है। तीसरा जो ऑप्शन आ रहा है वो high pressure inside the cooker, high pressure है यहाँ पे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। यहाँ पे जैसे हम लोग देख रहे हैं कि यहाँ हाई प्रेशर है, प्रेशर हम लोगों को प्रेशर हाई दे रहे हैं, तो हाई प्रेशर जो वर्ड आ रहा है, और इसके साथ ही साथ हम लोग जब थ्योरी किए थे तो थ्योरी में हम लोगों ने देखा था कि प्रेशर जब बढ़ता है तो बॉइलिंग पॉइंट भी बढ़ते हैं। उसके बॉइलिंग पॉइंट क्या होते हैं, ऐसे वाटर हमारा 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर खौलता है, लेकिन जब प्रेशर बढ़ जाता है तो बॉइलिंग पॉइंट इंक्रीज कर जाते हैं। तो इसके कारण हम लोगों को देखेंगे कि हाई प्रेशर है, प्रेशर तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा, इसलिए ये ऑप्शन हमारा करेक्ट हो गया। अब आपकी मर्जी आगे जाने की है। Steam inside the cooker makes food cook with ease, ये it is not a good, ये कुछ अटपटा सा लग रहा है क्वेश्चन ही। अब यहाँ पे नाइन्थ क्वेश्चन में हम लोग देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर जो नाइन है वो क्यों है। हम लोगों को यहाँ पे क्वेश्चन नंबर नाइन में blue colour, blue colour of sky is due to the phenomena, ये हम लोग देखे हैं, बता चुके हैं आपको कि डिस्पर्सन ऑफ लाइट भी होते हैं, रिफ्लेक्शन होते हैं, रिफ्लेक्शन होते हैं और स्कैटरिंग होते हैं। तो ये जो हम लोगों को फिनोमेना होती है वास्तव में जो ब्लू कलर होते हैं वो ब्लू कलर का ज़्यादा हम लोगों का इस, इस, होते हैं स्कैटरिंग, इसलिए हम लोगों को रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट इसका हम लोगों को सही आंसर होगा। Sorry, blue colour of sky is due to the phenomena of, हम लोगों ने देखा था कि स्कैटरिंग के पोर्शन को वहाँ पे हम लोग किए थे स्कैटरिंग वाले में। तो स्कैटरिंग का मतलब हुआ छितरा जाना, जैसे अल्फ़ा पार्टिकल का जो स्कैटरिंग होती है तो ब्लू कलर का ज़्यादा स्कैटरिंग होती है, इसलिए इसका आंसर जो होगा हम लोगों को वो स्कैटरिंग ऑफ लाइट होंगे। सॉरी, इसका आंसर हम लोगों को स्कैटरिंग ऑफ लाइट होंगे। तीसरा हम लोगों को आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन में, तो हम लोगों का जो क्वेश्चन आता है वह है मिरर के बारे में है। मिरर का the nature, अब यहाँ पे हम लोगों का जो क्वेश्चन है थोड़ा सा ट्विस्टेड है, इस क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं, पढ़ते हैं। A mirror produces magnified erect, magnified erect image of an object, the nature of the mirror is. अब यहाँ पे मैग्नीफाइड वर्ड भी आया है और इरेक्ट है, दो वर्ड यहाँ पे आ रहे हैं। और हम लोगों ने ये देखा है, हम लोग मिरर को जब पढ़े हैं स्फेरिकल मिरर में, तो मिरर में हम लोगों ने देखा है कि मैग्नीफाइड हो और इरेक्ट हो, ये हम लोगों को किसमें होता है, ये मैग्नीफाइड और इरेक्ट का जो पोर्शन आते हैं वो निश्चित रूप से हम लोगों ने पढ़ा है कि इसको जब पोल और जो कनकेव मिरर है, एक कनकेव मिरर का जो भी हम लोगों को बनते हैं वो इमेज हम लोगों को कनकेव मिरर में बनते हैं, है ना, क्योंकि कन्वेक्स मिरर में प्लेन मिरर का तो सवाल ही नहीं पैदा होता है। हम लोगों को इसी में चूज करना है, नाइदर कनकेव नॉर कन्वेक्स, ये हम लोगों का भी कोई, कोई आंसर नहीं है सही। कन्वेक्स में हमारे, हम लोग जैसा जान रहे हैं कि कन्वेक्स में हम हमारे हमेशा जो भी इमेज बनते हैं वो वर्चुअल बनते हैं और हम लोगों को मैग्नीफाइड नहीं रहते हैं, डिमिनिश्ड रहते हैं। दो ही प्रकार ऑल टाइप्स होते हैं वो, तो इसलिए हम लोगों को कन्वेक्स होगा ही नहीं, इसलिए प्लेन हो गए ही नहीं, ये भी नहीं होंगे। तो इसका मतलब हम लोगों को कनकेव ही सही होगा। कनकेव में जब हमारे पोल और पोल और फोकस के बीच में, पोल और फोकस के बीच में जो हम लोगों को कनकेव, कनकेव मिरर के केस में हम लोग जानते हैं कि पोल और फोकस के बीच में जब ऑब्जेक्ट होते हैं तो उसका मैग्नीफाइड और वर्चुअल बनते हैं और इरेक्ट बनते हैं। इसका इमेज तो वर्चुअल होता है लेकिन इरेक्ट होते हैं, और इसी फिनोमेना को यूज डेंटिस्ट लोग भी करते हैं और इसी फिनोमेना को यूज़ हम लोग दाढ़ी बनाने के जो केस में हम लोग दाढ़ी बनाने के लिए भी यूज़ करते हैं। महिलाएँ, लेडीज़ जो होती है वो अपने श्रृंगार के करने के लिए लिपस्टिक वगैरह लगाने के लिए इसको यूज़ करती है, क्योंकि ये इसमें आपको इमेज जो होते हैं वो थोड़ा सा लार्ज बनते हैं, बड़ा इमेज बनते हैं, है ना, मैग्नीफाइड बनते हैं और इरेक्ट बनते हैं। तो इस इरेक्ट बनने के कारण हम लोग इस मिरर को कनकेव का ही यूज़ करते हैं, इसलिए ये हमारा, अ, सही आंसर हम लोगों को हुआ। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग, इसमें देखते हैं कि ये कॉइन जो है immersed in water pond appears to be raised when viewed from the top. What is the, what is this due to? अब ये जो हम लोगों को है कॉइन को अगर हम लोग जो करते हैं वो कॉइन को जब हम लोग ये दे देते हैं तो कॉइन को हम लोगों ने ये देखा है कि यहाँ पे रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट के केस में क्या होते हैं कि रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट जो डेंसर मीडियम से, डेंसर मीडियम से रेयरर मीडियम की ओर जब जाते हैं तो वो हम लोगों को रेज हमारे क्या होते हैं डेंसर मीडियम से, डेंसर मीडियम से सॉरी जो डेंसर मीडियम है हम लोगों को, जैसे यहाँ पे हम लोगों ने ग्लास ले लिया, ये ग्लास है, तो डेंसर मीडियम से रेयरर मीडियम से डेंसर में आ रहे हैं तो अभिलंब की ओर मुड़ेंगे, और जब डेंसर से रेयरर में जाते हैं तो अभिलंब से ये दूर भागते हैं। तो इसलिए चूँकि जो भी सिक्का कॉइन्स गिरे हुए हैं वो रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट के कारण जो पॉन्ड में वो थोड़ा सा ऊपर उठा हुआ रहता है, तो इसलिए हम लोगों को रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट का यहाँ पे हम लोगों को डेंसर मीडियम वाले केस में आएंगे, तो ये हम लोगों को रिफ्लेक् टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन यहाँ पे नहीं होगा, स्कैटरिंग ऑफ लाइट भी नहीं होगा, रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट भी नहीं होंगे, तो हमारे सही आंसर होंगे रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं आगे की ओर क्वेश्चन में। तो आगे का क्वेश्चन हम लोगों का ट्वेल्व क्वेश्चन जितना भी देख रहे हैं हम लोग कि लाइट के क्वेश्चन हमारे ज़्यादा हैं, है ना। अब ट्वेल्व में हम लोग देख रहे हैं कि stars are twinkling due to diffraction, refraction, scattering and reflection. तो स्टार के बारे में हम लोग देख रहे हैं कि इसके केस में भी हम लोगों को ट्विंकलिंग क्यों होती है स्टार्स का, तो इसका भी हम लोगों को आंसर रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट होगा, क्योंकि जो स्टार का जो पोजीशन होते हैं पृथ्वी का, पृथ्वी के जो वायुमंडल पे हम लोग देख रहे हैं वो स्टार्स का जो पोजीशन आते हैं हम लोगों को, स्टार्स अपरेंट एटमॉस्फेरिक रिफ्लेक्शन यहाँ पे होता है। हम लोग यहाँ पे इस तरह से अर्थ को, एक अर्थ को हम लोग फिगर ड्रा करते हैं। यहाँ पे मान लीजिए हम लोगों का अर्थ है और ये एटमॉस्फेयर है। स्टार का जो ओरिजिनल पोजीशन है वो इस तरह से हम लोग देख रहे हैं। पृथ्वी के सतह पे कोई भी मनुष्य यहाँ पे सपोज कीजिए कि ये आई है, यहाँ से मनुष्य देख रहा है, तो ये हम लोगों को इस तरह से ऐसे टर्निंग करते हुए आएंगे और इसका ये ओरिजिनल पोजीशन जो होगा वो अपरेंट होगा, अपरेंट स्टार का अपरेंट पोजीशन होंगे यहाँ पे। तो इस तरह से हम लोगों को रेज कभी आएगी, ये इस तरह से हम लोगों को ट्विंकलिंग होते हैं, ट्विंकलिंग ऑफ स्टार, ये हम लोगों को due to the refraction star apparent position Position of star. Same phenomena हम लोगों को रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट के द्वारा stars is twinkling due to the refraction of light. Now we are going to again uh, see question number 13. What is the question number 13? We are, it is, it is from the gravitation, and we have already mm, told you in the, uh, in the lecture that the when we move equator to pole, what is equator to pole? This is your earth, this is your, this is your earth, and earth, this is your equator, equator, and this is your pole. ये पोल जो है हम लोगों को, सॉरी, ये पोल, ये जो पोल होते हैं वो इस तरह से थोड़ा सा ट्विस्ट होते हैं। तो ये हमारा नॉर्थ पोल है, ये हम लोगों को ये नॉर्थ पोल है, सपोज कीजिए ये नॉर्थ पोल है और ये हम लोगों को नॉर्थ मैग्नेट का रहता है और ये साउथ पोल है। तो जब इक्वेटर से हम लोग पोल की ओर जाते हैं तो इक्वेटर से when we move equator to pole then the value of G increases. Value of G क्या होते हैं, इंक्रीज करते हैं। इसी का एक दूसरा क्वेश्चन कभी भी आपको दे सकता है कि जब पोल से अगर हम लोग इक्वेटर की ओर मूव करेंगे तो वैल्यू जी का क्या हो जाएगा, तो उस केस में हमारा डिक्रीज करेगा। लेकिन इस केस में हम लोगों को होगे कि वैल्यू ऑफ जी इंक्रीजेज, इसका आंसर होगा रिमेन सेम तो होगा ही नहीं। अब first increases it is also ये जब हम क्वेश्चन को ही पढ़ते हैं तो हम लोगों को ये पता चल जाता है कि इस प्रकार की घटनाएँ नहीं होगी, पहले बढ़ेगी या तो बढ़ेगी या क्योंकि स्मूथली हम लोगों का ग्राफ जो आता है वो जी का एक स्मूथ आता है, इसलिए रिमेन्स the same भी नहीं होगा, इसलिए इंक्रीजेज ये हम लोगों का आंसर सही होगा। अब इसके बाद में हम लोग जो क्वेश्चन नंबर थर्टीन, इसके साथ ही हम लोगों का जो लाइट से संबंधित जो भी क्वेश्चंस आते हैं ये हम लोगों को इस पे हम लोगों ने कर दिया है। और ये जो हम लोगों का कृष्णा टेक्निकल पाठशाला है, इसको आप मैं चा, मैं चाहूँगा कि आप इसको सब्सक्राइब करें और इसमें कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट अवश्य लिखें ताकि हम लोगों को अपने लेक्चर को सुधारने में सहूलियत होगी कि कहाँ पे क्या त्रुटियाँ हैं, क्या, क्या हम लोगों की कमजोरियाँ हैं, उन कमजोरियों को दूर करेंगे। और इसके साथ ही ये आपका thank you for.